हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूं yummy street food pasta dosa. ये इंडियन और इटालियन फूड का बेस्ट और यूनिक कॉम्बिनेशन है। Fully loaded with cheese, butter, sauce and pasta. ये बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही यम्मी है, बहुत ही बढ़िया है। तो आइए देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। यहाँ पे मैंने लिया डोसा बैटर, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप कोई भी डोसा बैटर यूज़ कर सकते हो। बॉइल्ड पास्ता है, ऑयल है, शिमला मिर्च, गाजर, बंदा गोभी और प्याज, धनिया पत्ती। उसके बाद BUTTER है, टमाटो सॉस है, शेजवान सॉस है और ये कुटी काली मिर्च है और ये कोकोनट चटनी है, एक चीज़ क्यूब है और नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट है। अब सबसे पहले मैं गैस ऑन करके तवा गरम कर रही हूँ। के बाद मैं उसके ऊपर थोड़ा सा पानी छिड़क रही हूँ। ऐसा करने से हमारा जो तवा है उसका टेम्परेचर नॉर्मल हो जाता है। अब उसके बाद मैं टिश्यू पेपर से इसको क्लीन कर रही हूँ। क्लीन करके अब मैं इसके ऊपर डालूंगी डोसे का बैटर। ये होममेड डोसा बैटर है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूँगी। अब मैंने तवे के ऊपर डोसे का बैटर डाला है। ये डोसा हमारा थोड़ा मोटा रहेगा नॉर्मल जो हम लोग डोसा बनाते हैं उसके कंपैरिजन में, क्योंकि इसी डोसे के ऊपर हम लोग सारे सब्जियां, वेजिटेबल, पास्ता सब डाल के पकाएंगे तो डोसा थोड़ा सा मोटा रहना चाहिए। अब मेरा डोसा थोड़ा सा पक गया है। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ एक स्पून BUTTER. BUTTER डाल के अब मैं इसके ऊपर डालूंगी शेजवान सॉस। शेजवान सॉस में मैंने एक स्पून पानी मिलाया है, ये डोसे के ऊपर अच्छे से स्प्रेड हो सके। अब मैं इसके ऊपर डालूंगी सारे वेजिटेबल्स। सबसे पहले मैंने डाला है बारीक कटा हुआ गाजर, उसके बाद मैंने डाला है शिमला मिर्च, फिर मैंने डाला है प्याज बारीक कटा हुआ, फिर उसके बाद मैंने डाला है बंदा गोभी, फिर उसके बाद मैं डाल रही हूँ ये कोकोनट चटनी जो हम लोग डोसे के साथ सर्व करते हैं। सब्जी की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर उसके बाद मैंने डाला टमाटो सॉस या टमाटो केचप, फिर कुटी हुई काली मिर्च डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब उसके बाद मैं इसके ऊपर डालूंगी पास्ता। पास्ता मैं नॉर्मल वाला यूज़ कर रही हूँ जो हम लोग रेगुलर यूज़ करते हैं। मैंने सिर्फ पास्ता को बॉईल करके रख लिया था। अब मैंने पास्ता डाला है। पास्ता डाल के मैं एकदम अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अगर हमारी सारी चीज़ें रेडी रहेगी, जैसे सब्जियाँ कटी रहेगी, पास्ता बॉईल रहेगा, तो ये 10 मिनट में बन जाएगा। उसके बाद मैंने डाला है नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। डोसा बैटर में भी हमारा नमक है तो आप देख के डालना। अब नमक डालने के बाद मैं इनको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि नमक और सॉस सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। और पूरे डोसे पे भी मैं इसको थोड़ा सा फैला दूँगी ताकि पूरे डोसे में इसका टेस्ट आ जाए। मैंने थोड़ा सा सॉस को भी किनारे में लगाया है क्योंकि किनारे में चटनी नहीं लगी हुई थी। अब मैं इसके ऊपर खींच के डाल रही हूँ चीज़ क्यूब को। ये एक चीज़ क्यूब है, आप चीज़ अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने पूरे डोसे के ऊपर इवनली चीज़ को खींचा है। बस चीज़ खींचने के बाद हमारा डोसा बनके रेडी है। चटनी या सांभर किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं, ये अपने आप में ऐसे ही बहुत टेस्टी है और ये एक कंप्लीट एक मील बराबर है। एक डोसा खाओ उसके बाद कुछ खाने की ज़रूरत नहीं है।
अभी मेरा डोसा बन के रेडी है, सर्व करने वाली हूँ। बट इसको फोल्ड करके प्लेट में निकालने से पहले सारी चीज़ों को हमें एक साइड करना चाहिए इस तरीके से, तभी ये डोसा अच्छे से फोल्ड हो पाएगा। बस अब ये हो गया, मैं इसको निकाल रही हूँ सर्व करने के लिए। हमारा yummy street food pasta dosa बन के रेडी है। आप भी इसे बनाइए, ट्राई करिए और बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.